नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे oneplus nord ce 2 lite 5g के बारे में। ये फ़ोन oneplus ka sabse sasta smartphone होने वाला है जो कि 20,000 के प्राइस रेंज में आपको मिलने वाला है। अब जल्दी जल्दी बात करते हैं कि Reviewers ने इसके बारे में क्या कहा है। तो फ़ोन लुक्स एंड कलर्स की बात करते हैं तो ब्लू टाइड और ब्लैक डस्क नाम से ये दो कलर में आपको ये फ़ोन मिलने वाला है। Technical Guruji, हर्षित टेक्निकल और Tech Burner, ये तीन Reviewers हैं जिन्होंने इस फोन का रिव्यू दिया है और हमने अपनी लिस्ट में इन तीनों Reviewers को शामिल किया है और इन्होंने क्या बताया इस फोन के बारे में ये भी हम आपको इस video me बताएंगे। तो ब्लू टाइड और ब्लैक डस्क ये दो कलर्स हैं इस फोन के। Technical Guruji इस फोन के कलर्स के बारे में बोलते हैं, कलर्स और इसके लुक के बारे में बोलते हैं। ये ब्लू कलर काफी लाइट और ब्राइट दिखता है। हर्षित टेक्निकल बोलते हैं Oneplus वाली फील नहीं आ रही है इस फोन में, इसका ब्लू कलर भी मुझे पसंद नहीं आया है, प्रीमियम फील नहीं आएगी आपको इसके अंदर। वहीं पे Tech Burner बोलते हैं डुअल टोन कलर दिया हुआ है जो काफी अच्छा लगता है, सही लगता है और काफी चमकदार सा दिखता है ये। इन द बॉक्स कंटेंट के बारे में बात करेंगे, user manual cards, OnePlus red cable, transparent case, SIM ejecting tool, Nord sticker, 33 watt SuperVOOC charger and phone, ये सारी चीजें आपको फोन के बॉक्स में मिलते हैं। Technical Guruji बोलते हैं फोन के बारे में, फोन की चिन सब्सटेंशियल है। बाकी दोनों लोग इस बारे में कुछ नहीं बोलते हैं। पोर्ट एंड सेंसर्स की बात करें तो फोन के ऊपर की तरफ आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिलेगा, फिर राइट साइड में आपको पावर बटन में ही फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा, स्पीकर ग्रिल मिलेगी आप और speaker grill, type C port, main mic और हेडफोन जैक, ये सारी चीजें आपको फोन के बॉटम में मिल जाएंगी। Technical Guruji बोलते हैं पोर्ट एंड सेंसर्स के बारे में, बायोमेट्रिक बाकी Oneplus phone की तरह काफी मस्त काम करता है, फेस अनलॉक भी काफी तेजी के साथ में काम करता है। अगर स्टीरियो स्पीकर होता तो बेहतर होता, हालांकि स्टीरियो माइक आपको इसमें देखने को मिलता है। वहीं पे हर्षित टेक्निकल बोलते हैं फिंगर अनलॉक क्विक है, इजी है, जल्दी से अनलॉक हो जाता है, स्पीकर लाउड है लेकिन मजा नहीं आता है जो आना चाहिए। Tech Burner बोलते हैं मोनो स्पीकर है, लाउड है, लेकिन स्टीरियो स्पीकर होता तो और ज्यादा अच्छा होता। इस प्राइस में स्टीरियो स्पीकर मिल जाता है। कैमरा एंड बैक पैनल की बात करें, रियर कैमरा 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है और 2+2 मैक्रो डेप्थ इसमें कैमरा दिए गए हैं, यानी कि कैमरे के नाम को आपको सिर्फ 64 मेगापिक्सल का कैमरा ही आपको ठीक ठाक मिलता है, बाकी मैक्रो डेप्थ के नाम पे दो दो कैमरे दे दिए गए हैं 2+2। और वहीं पे फ्लैश लाइट आपको उसी बॉर्डर पे आपको मिल जाएगा, कैमरा बॉर्डर पे। Oneplus की ब्रांडिंग दी गई हुई है फोन के सेंटर में। फ्रंट कैमरा की बात करें तो 16 megapixel punch hole camera display में दिया गया है। वहीं पे Technical Guruji इस फोन के बारे में बोलते हैं, कैमरा एंड बैक पैनल के बारे में बोलते हैं, 4K video का सपोर्ट आपको इसमें नहीं मिलेगा, 4K video आप ना ही शूट कर सकते हैं और ना ही इसमें प्ले कर सकते हैं, ये प्रोसेसर की लिमिटेशन की वजह से है। अगर कैमरे के बारे में बोलते हुए Technical Guruji बोलते हैं कि 64+8+2 अगर कैमरा सेटअप होता तो ज्यादा बेहतर होता, इसमें आपको अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा या वाइड एंगल कैमरा दे दिया होता तो ज्यादा अच्छा हो सकता था। वहीं पे हर्षित टेक्निकल इस बारे में कुछ नहीं कहते हैं। Tech Burner बोलते हैं कि कैमरा क्वालिटी काफी इंप्रेसिव है, अच्छी है।
वाइड एंगल कैमरा देते तो और अच्छा हो सकता था। पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक मैट फिनिश वाला बैक पैनल है, सही लगता है। डिस्प्ले के बारे में अगर बात करें तो 6.59 फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ में एलसीडी स्क्रीन दी गई है। इसके बारे में Technical Guruji बोलते हैं डिस्प्ले कलर काफी सही लग रहे हैं, अमोलेड नहीं है पर उसकी कमी महसूस नहीं होगी आपको, क्योंकि ये डिस्प्ले बहुत अच्छा लगता है, कलर करेक्शन वगैरह काफी सही है इसमें। हर्षी टेक्निकल बोलते हैं डिस्प्ले अमोलेड नहीं है पर क्वालिटी अच्छी है डिस्प्ले की, कलर भी अच्छे हैं, व्यूइंग एंगल काफी अच्छा दिखता है इसमें। Tech Burner बोलते हैं बड़ी स्क्रीन है, गेम खेलने में मजा आएगा, डिस्प्ले अच्छा है, कलरफुल है, बट एमोलेड होता तो ज्यादा बेहतर होता। सिम ट्रे टाइप की बात करते हैं तो हाइब्रिड सिम ट्रे टाइप दी गई है इसमें। वेट की बात करें तो 195 इस फोन का वेट है। हर्षी टेक्निकल बोलते हैं हैवी फील देता है फोन। थिकनेस की बात करें तो 8.5 mm की थिकनेस इसमें है। फोन हैंडी है कि नहीं इसके बारे में Reviewers क्या कहते हैं ये जान लेते हैं। तो Technical Guruji बोलते हैं कि हाँ हैंडी है। हर्षी टेक्निकल बोलते हैं one hand use one hand user friendly नहीं है, आपको दोनों हाथों से पकड़ करके ही इसको अच्छे से आप चला पाएंगे क्योंकि बड़ी स्क्रीन और बड़ा फोन है। Tech Burner बोलते हैं कि हाँ हैंडी है। फोन के इंटरनल्स की बात करें तो बैटरी 5000 एम एच की है। Tech Burner कहते हैं 5000 एम एच की बैटरी OnePlus के फोन में काफी कम देखने को मिलती है। मेमोरी की बात करें तो ये फोन दो वेरिएंट्स में आता है, रैम सिक्स जी बी और रोम वन ट्वेंटी एट जी बी के साथ में, और दूसरा एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage के साथ में। RAM L P D D R four X RAM है और U F S two point two की रोम आपको इसमें देखने को मिलती है, जो कि रैम और रोम के हिसाब से सही है, मेमोरी के हिसाब से सही है। प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 प्रोसेसर आपको इसमें देखने को मिलता है। Technical Guruji बोलते हैं फोर के मजा नहीं मिलेगा बट अदर एक्सपीरियंस काफी सही होने वाले हैं इसमें। हर्षी टेक्निकल बोलते हैं चिप की लिमिटेशंस है, H D R and four K इसमें नहीं चला सकते आप। Tech Burner बोलते हैं Genshin Impact, B G M I, Apex Legends जैसे हैवी गेम्स खेले, एक्सपीरियंस अच्छा रहा है। कनेक्टिविटी की बात करें तो five G network support with seven bands. अब इसके बारे में Technical Guruji बोलते हैं सात बैंड सपोर्ट है इसलिए सही है, कोई दिक्कत नहीं है। हर्षी टेक्निकल बोलते हैं five G with seven bands है तो फ्यूचर प्रूफ तो है, जरूर है। जीपीयू की बात करें तो एड्रेनो 619 का जीपीयू आपको इसमें देखने को मिलता है, जो कि सही है, कोई दिक्कत नहीं है। सॉफ्टवेयर के बारे में बात करें तो operating system Oxygen OS based on Android 12 ये आपको देखने को मिलता है। जैसे कि ऑक्सीजन ओएस बाकी के OnePlus phones में आपको देखने को मिलता है, वैसे ही इसमें भी आपको ऑक्सीजन ओएस देखने को मिल जाएगा। भले ही प्राइस कम है फोन का, लेकिन फिर भी आपको ऑक्सीजन ओएस देखने को मिलेगा बाकी OnePlus phone की तरह। ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में Technical Guruji बोलते हैं तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट्स एंड दो एंड्रॉइड अपडेट्स मिलेंगे। लेटेस्ट ऑक्सीजन ओएस काफी क्लीन है, ये चीज OnePlus के एक्सपीरियंस को काफी एलिवेट कर देती है। हर्षी टेक्निकल बोलते हैं सॉफ्टवेयर साइड से फोन लोडेड है, लेकिन मुझे रियलमी वाली ही फील आ रही है फोन देख के। Tech Burner बोलते हैं इसका क्लीन यूआई है जो कि एक बैलेंस फील देता है। स्पेशल फीचर्स की बात करें तो एक्सपेंडेबल, अब बात करते हैं स्पेशल फीचर्स की, फोन में क्या क्या स्पेशल फीचर्स दिए गए हैं। Expandable RAM up to five G B, तीन साल के सॉफ्टवेयर सिक्योरिटी अपडेट्स मिलते हैं, दो एंड्रॉइड अपडेट्स मिलते हैं, और ये चीज़ सॉफ्टवेयर के हिसाब से काफ़ी सही है मेरे हिसाब से। तो इसके बारे में क्या बोलते हैं Reviewers ये जान लेते हैं। Technical Guruji क्या बोलते हैं, इसमें अलर्ट स्लाइडर मिसिंग है, बाकी OnePlus phone में जो आप अलर्ट स्लाइडर देखते हैं वो चीज़ इसमें आपको नहीं मिलेगी। और इसके बारे में Technical Guruji बोलते हैं कि जिनको आदत है इस फीचर की, OnePlus phone जो पहले यूज़ कर चुके हैं, जिनको आदत है इस फी-, इस फीचर की, उनको थोड़ी दिक्कत होने वाली है। हर्षी टेक्निकल इस बारे में कुछ नहीं बोलते हैं। Tech Burner बोलते हैं जो अपडेट्स प्रॉमिस किए हैं उनसे लगता है कि एंड्रॉइड 15 तक आराम से चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। यानी एंड्रॉइड 12 अभी इस समय चल रहा है, एंड्रॉइड 13 14 दो अपडेट्स मिलते हैं, यानी एंड्रॉइड 15 तक हो सकता है ये फोन सपोर्ट कर जाए। तो आंतुतु स्कोर की बात करते हैं तो four lakh seven thousand two hundred and thirty one ये आंतुतु स्कोर आपको इस फोन में मिलेगा, इसी के आसपास रहने वाला है जो कि सही है। हर्षी टेक्निकल बोलते हैं कि जब इन्होंने इस फ़ोन का अंतुतु स्कोर चेक किया तब three lakh ninety one thousand three hundred and eighty four ये अच्छा स्कोर है, ऐसा भी इन्होंने बोला। इतना स्कोर आया था और इन्होंने बोला कि ये अच्छा स्कोर है, ये रेस्पेक्टिव स्कोर है। फ़ोन दो वेरिएंट्स में आने वाला है। और अब बात करते हैं फ़ोन के प्राइस की। फ़ोन का प्राइस रहने वाला है six G B RAM variant है उन्नीस हज़ार तीन सौ उनचास रुपये का। वहीं पे eight G B RAM variant आपको इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे से कुछ कम में आपको मिल सकता है, क्योंकि इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे ये पुराना प्राइस है और करंट प्राइस आप चेक कर सकते हैं, यानी कि वही साढ़े उन्नीस से साढ़े इक्कीस या इक्कीस के आसपास आपको ये दोनों वेरिएंट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो प्राइस के बारे में हर्षी टेक्निकल बोलते हैं कि ये Realme 9 Pro का डिटो है, सेम कॉपी है, जो कि इससे दो हज़ार रुपये सस्ता भी है और उसमें कुछ स्पेशल फीचर्स भी मिल जाते हैं। और क्या-क्या स्पेशल फीचर्स हैं ये आगे बताएंगे। अब बात करते हैं परचेजिंग पर्सपेक्टिव एंड कंक्लूजन की। Technical Guruji बोलते हैं OnePlus को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो ये फोन ले सकते हैं। वहीं पे हर्षी टेक्निकल बोलते हैं कि फ्रॉम the other side ये फ़ोन हीट नहीं होता है, आंतुतु सीपीयू के स्कोर सही आते हैं, गेमिंग आप अच्छे से कर पाओगे, हीट नहीं होता है और फ्रेम ड्रॉप भी आप कहीं आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप पैसे बचाना चाहते हो और कैमरा भी अच्छा चाहते हो तो Realme 9 Pro ले सकते हो, बाकी फीचर्स सेम है उसमें, लेकिन अगर आप OnePlus लेना चाहते हो तो ले सकते हो। अगर आप OnePlus brand के साथ में जुड़ना चाहते हो तो आप जा सकते हो, OnePlus का फ़ोन अगर आप रखना चाहते हो, आपने कभी नहीं रखा तो आप ये ले सकते हो। लेकिन अगर आप अच्छे फीचर्स चाहते हो इसी प्राइस रेंज में तो आप कुछ पैसे बचा भी सकते हो और इससे एक दो फीचर्स जो कि बहुत ज़रूरी हैं, कैमरा वगैरह, वो आपको इससे अच्छे मिल सकते हैं Realme 9 Pro में। तो Tech Burner क्या बोलते हैं फ़ोन के बारे में ये भी जान लेते हैं। ये एक मिड रेंज smartphone है जो कि परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, जो, जो ये मिड रेंज smartphone में जो परफॉर्मेंस देखने को मिलती है इसमें भी वैसे ही है। एक बैलेंस फ़ोन है एंड OnePlus के साथ जाना चाहते हो तो आप जा सकते हो। तो अब बात करते हैं अपने मेन कंक्लूजन की। तो इतना सब देखने के बाद में आप समझ गए होंगे कि फ़ोन का करना क्या है, लेना है कि नहीं लेना है। अ, अगर कंक्लूजन की बात करें तो आप डिसाइड कर लीजिए कि आपको इस प्राइस में यानी बीस हज़ार रुपये में चाहिए क्या और वो चीज़ इसमें मिसिंग है कि नहीं, ये भी आप चेक कर लीजिए। और दूसरा ऑप्शन चुन सकते हैं, अगर आप इससे संतुष्ट नहीं हैं, जो जो चीज़ें इसमें मिल रही हैं अगर आप उनसे संतुष्ट नहीं हैं, आप अगर और अच्छा कैमरा चाहते हैं तो आप दूसरी चॉइस के साथ में जा सकते हैं, जैसा कि हर्षित टेक्निकल ने बताया, या आप इस प्राइस रेंज में और भी दूसरे ब्रांड्स के साथ में जा सकते हैं। OnePlus brand का एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो इस फोन को ले सकते हैं। तो मिलते हैं अगले video में, बहुत जल्दी आएंगे किसी और एक अच्छे से smartphone के साथ में। वो अच्छा है कि नहीं ये भी बताएंगे, Reviewers कौन कौन से होंगे ये भी बताएंगे। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, हमारा कॉन्सेप्ट आपको अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, बेहतर लगा हो, तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, अपने उन दोस्तों के साथ में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए जो फोन लेना चाहते हैं और जो फोन के बारे में नई नई जानकारियां चाहते हैं। अपने उन दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए। Thank you so much, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार, आदाब।